Current Affairs Funda में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अभी शेक शर्मा और आज किस वीडियो सेशन में हम जो भी स्मार्स तक के सभी important Current Affairs कवर करने वाले हैं हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंतर तक जरूर देखेगा आज भी आपको काफी कुछ जानने के लिए मिलेगा साथी का इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूंगा यदि आप हमारे daily Current Affairs PDF weekly PDF और monthly PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के first comment में या फिर description में दिये गए link पर click करके बास सकते हैं साथी Google Play Store से आप Current Affairs Funda app को भी इंस्टॉल कर लिजे क्योंकि जो भी हमारा Current Affairs material है जो हम आपको PDF format में प्रोवाइट कराते हैं ये सबी material आपको हमारी Current Affairs Funda app पर ही उपलब्द हो पाएगा इसके लिए आप हमारा PDF course बाइ करना चाहते हैं तो link आपको description में मिल जाएगा कोई भी अगर आपका doubt हूँ हमारे PDF course से सम्बंदित तो comment box में जरूब लिखेगा तो चलिए फिर करते हैं शुरुवात इस वीडियो session की सबसे पहले 23 मार्च को पड़े गई Current Affairs quickly revise कर लेते हैं इंडिया का first post office cafe कॉलकाता वेस्ट बेंगॉल में open हुआ वर्ड मेटरलॉजिकल डे यह हर साल 23 मार्च को मनाया जाता है और साल 2022 में इसका theme रहा है early warning and early action STFC बेंक ने auto loans को fully automated करने के लिए एक application launch की है जिसका नाम है auto first एक MOU sign किया गया है इंडिया और नेपाल के बीच में जिसमें इंडिया नेपाल को LPG gas stops और gas cylinders प्रोवाइट कराएगा इंडिया और C-cells के बीच military exercise होती है एक लामित के तो इसका ninth edition start हुआ है Reserve Bank of India ने कानपूर-based People's Cooperative Bank Limited इसका license रद किर दिया है आपको जाना चाहिए Government of India ने start-ups के लिए जो debt investment है उसको equity shares में बदलने का जो time period है उसको बढ़ा कर 10 साल कर दिया है पहले ये period 5 साल था आपको जानना चाहिए Confederation of Indian Industry यानि की CII इसने IIT कानपूर के साथ मिलकर first of its kind यानि के अपनी तरह का पहला Risk Surveillance Center लौंच किया है कोची पुलिस ने एक unique campaign स्टार्ट किया जिसका नाह में claim your public place पुसकर सिंग धामी फिर से उत्राखंड के Chief Minister बनाए गए है Indian Economist Jayati Ghosh इन्हें United Nations Advisory Board on Multilaterism इसमें appoint किया गया है Multilaterism का मतलब होता है तीन या तीन से अधिक देश या फे कॉर्मेंट जब साथ आते हैं कोई group बनाते हैं किसी problem का solution देते हैं तो उसको बोलते हैं Multilaterism शर्दार बर्दी मुहामेद्यू ये तुर्कमेनिस्तान के नए प्रेजिडेंट होंगे टेलर फिस इन्होंने BNP परिवास Open Tennis Tournament या फिर Indian Wells Masters फिस को कहते हैं इसे जीता है नीरत चोपडा को Sports Star of the Year मेल घुशित किया गया World Puppetry Day ये 21 मार्च को Celebrate किया जाता है चलिए अब देखते हैं 24 मार्च तक के सभी Important Current Affairs What is the theme for the world tuberculosis day 2022 जो की मार्च 24 को मनाय जाता है तो पूछने हैं कि विश्व 6 रोग दिवस 2022 के लिए विशे क्या है इसका theme क्या है काफी महत्तपूर्ण कोश्चन है और सही answer option D है invest to end TB, save lives देखें कई बार एक्जाम में देखा गया है कि World TB Day ये टूबर कुलोसिस ते इसका theme जरूर आप से पुछा जाता है तो ये आप जरूर याद रहेगा 24 मार्च को मनाय जाता है और आपको बता देए कि 24 मार्च 1882 को डॉक्टर रोबर्ट कोच ने ये एनाउंस किया कि इन्होंने उस agent का पता लगा लिया है जिसके कारण जो TB की विमारी है ये होती है और इसका नाम है TB Bacillus आपको जाना चाहिए इसका theme जैसे कि मैंने आपको बताया Invest to end TB, save lives काफी मैंत पूर्ण है Which of the following has become the first paperless assembly by implementing national e-vidhan application program पूछ रहें कि निमलिकित में से कौन राश्ट्रिय e-vidhan application program को लागू करने वादी पहली paperless assembly बन गई है और सही answer option B है नागा लेंड तो देखिए नागा लेंड की जो assembly है वो first state assembly बन गई है भारत में जिसने national e-vidhan application program को implement किया है और इस तरह से ये paperless बन गई है अब जो members है assembly के वो electronic devices का यूज करके जो भी house की proceedings हैं कारवाई है उसमें participate कर सकते हैं बाकि आपको नागा लेंड के बारे में जानना चाहिए कि capital कोहीमा है यहां के governor जगदीश मुकी है वैसे तो यह governor आसाम के हैं पर यहां पर इनको additional charge दिया गया है यह governor है ठीक है governor लिखना है बोल गया चीफ मिनिस्टर निफियो रियो है और आपको चाना चाहिए होर्ण बिल फेस्टिवल आपने सुना भी होगा और कई बार एक्जाम में पूछा जाता है यह अमुमन एक से दस दिसंबर के बीच मयानी की दस दिन का यह फेस्टिवल होता है हर साल मनाया जाता है और इसको फेस्टिवल फेस्टिवल के नाम से भी जाना जाता है तो किस से संबन दिते होंड बिल फेस्टिवल नागालेंड से, क्या कहा जाता है इसको festival of festivals which country has appointed संकर परसाथ सर्मा as new ambassador to India, किस देश ने संकर परसाथ सर्मा को भारत में नया राजदूत न्युक्त किया है options आपके सामने है और सही answer option A है नेपाल तो नेपाल की जो प्रेजिडेंट है बेद्या देवी बंडारी इन्होंने economist और former US envoy डॉक्टर संकर परसाथ शर्मा को भारत में नया ambassador गोशित किया है, साथी आपको दो बाते और जानने चाहिए कि नेपाल में भारत के ambassador है विनाय मोहन कौात्रा और दिसंबर के महीने में इन्डिया के ambassador चाइना में जो नियुक्ति हैं, इनका नाम है परदीव कुमार रावत तो हाली में इन्होंने अपना ये चार्ड़ समाला है, इसलिए भी निउस में रहे बाकी नेपाल से संबंदित हमने हाली में जो निउस पढ़ी है उनको देख लेते हैं, तो देखिए बारत के बाहर नेपाल पहली ऐसी कंट्री बन गया है जिसने UPI payment system को adopt किया है, साथ ही आपको जाना चाहिए इंडिया और नेपाल ये hydro power project building के लिए एक task force joint task force बनाने के लिए सहमत हुए है इंडिया's largest reclining statue of Lord Buddha is being built in, पूछ रहे है कि भारत में बगवान बुद्ध की सबसे बड़ी जुकी हुई मूर्थी का निर्मान कहा किया जा रहा है, options आपके सामने है, सही answer option C है, बुद्ध गया जानें इसके बारे में तो देखिए इंडिया का largest reclining statue जो कि भागवान बुद्ध का है ये बुद्ध गया बिहार में under construction है और किसके द्वारा मनाया जा रहा है बुद्ध इंटरनेस्टल welfare mission के द्वारा measurement की बात करें तो 100 feet long है, 30 feet इसकी height है और फरवरी 2023 तक ये जो सुर्द धालू है उनके लिए open हो जाएगा विजिट करने के लिए open हो जाएगा आपको जानना चाहिए बगवान बुद्ध जो है ये बुद्धिस्म में काफी importance रखते हैं महत्वता रखते हैं जो बुद्धिस्म जो religion है उसमें और ये इसमें आप देखेंगे जो अनुयाई है उनको प्रीच किया था उन्हें संबोधित किया था आपको बता दें ये एक फाइबर ग्लास से बन रहा है ये जो आइटर बन रहा है पुरा और इसको कॉलकाता से जो इसकर्प्टर है उनके द्वारा बनाया जा रहा है बोधिया के बारे में आपको जानना चाहिए एक religious site है और महा बोधि temple complex जो है यही पर है और ये गया district जो की बिहार में है यहाँ पर मोजूद है आपको जानना चाहिए ये वही place है जहाँ पर गोतम बुद्ध को enlightenment attain हुआ था बोधि ट्री के नीचे बैठ कर और साथ ही आपको जानना चाहिए कि बुद्धिस्ट के लिए चार परमुक sites है जो बहुत से संबंदित हैं उन में से एक बोधिया भी है बाकी की तीन है कुशिनगर, लुम्बिनी और सारनात आपको जानना चाहिए साल 2002 में महाबोधी temple complex जो की बोध गया में जिसके बारे में हमने भी देखा इसे UNESCO World Heritage Site का दरजा भी दिया गया तो इससा भी जानकारी आपके लिए महत्तपूर्ण है आगे बढ़ेंगे विच क्रेडिट रेटिंग एजनसी डाउन ग्रेटेड इंडिया's ग्रोथ फोर्कास्ट फॉर फिसकल यर 23 तू 8.5 परसेंट पूछनाएगी किस क्रेडिट रेटिंग एजनसी ने फिसकल यर 23 के लिए भारत के विकास पुर्वानमान को घटा कर साड़े आठ परतिशत कर दिया है सही आनसर ओप्शन सी है फिच रेटिंग्स तो फिच रेटिंग्स ने 180 बेसिस पॉइंट्स जो है डाउन ग्रेट की है भारत की जीडिप और यह अब हो गई है 8.5 परसेंट किस के लिए 2022 देश के लिए साथ ही जो वर्ड की इन्होंने जो जीडिवी ग्रोथ फॉर्कास्ट बताई है कैलेंडर यह 2022 के लिए यह इन्होंने 3.5 परसेंट बताई है और किसमे रिपोर्ट कौन सी जारी की इन्होंने ग्लोबल एकोनोमिक आउटलूक बाकि आपको जाना चाहिए जो OECD है यानि की Organization for Economic Cooperation and Development इसने जो भारत की GDP है कैलेंडर यह 22 के लिए यह 8.1 परसेंट कही है और 2023 के लिए 5.5 परसेंट बताई है तो यह देखे चेंज होती रहती जब भी आपका एक्जाम हो तो उससे एक हफ़ते पहले की आप latest जरूर पढ़के जाएं ऐसे तो यह बार-बार चलती रहती है बाकि आपको देखना चाहिए जैसे Fitch की हमने पढ़ी की 8.5 है पहले इन्होंने 10.3 बताई थी Moody's की आप दिसकते हैं जो येलो वाली है ये तो है पहले क्या बताई थी और जो ये शायद green color है ये है मतलब जो इन्होंने अब बताई है तो Moody's की देखे तो पहले 9.5 थी अब 9.1 हो गई है S&P की देखे तो पहले 7.8 थी अब भी 7.8 है Morgan Stanley की देखे तो पहले 8.4 थी अब 7.9 कर दिया है City Group की देखे तो पहले 8.3 थी अब 8 कर दिया है इसी तरह से आपको जाना चाहिए जो क्रेसिल है इसने भी 2022 थी इसके लिए जो भारत की GTV Forecaster इसको 7.8 परसेंट बताए है Which bank was honored with the national award for outstanding performance for fiscal year 2022-2021 किस bank को वित्वर्थ 2020-21 के लिए उतकरष्ट परदर्शन के लिए राष्टे प्रुसकार से सम्मानित किया गया है सही answer option A है J&K bank जानेंगे इसके बारे में तो देखिए Ministry of Rural Development के दुआरा J&K bank को national award for outstanding performance for fiscal year 2021 दिया गया है और किसके लिए J&K bank ने जो है Self Help Group Bank Linkage program में काफी अच्छा परदर्शन किया है देखे Self Help Group क्या होते है 15-20 लोगा group होता है जिनकी income काफी कम होती है और ये लोग आपस में ही पैसे इकठे करते है और जिसे पहले सबस्यादा आवश्यक्ता है उसको पैसा दे देते है यानि कि एक pool बनाते हैं एक fund बनाते हैं और उसको loan के तोर पर जिस व्यक्ति को ज़रूरत है उसको दे देते हैं जब इन्हें ज़्यादे पैसे के requirement होती है तो ये bank के पास जाते है bank क्या करता है इनसे guarantee रखवाता है guarantee क्या होती है वही पैसा जो इन्हों नहीं इकठा किया हुआ है उस पैसे को ये guarantee के तोर पर bank के पास रखते हैं और उसके बदले bank इनको पैसा देता है जो की obvious सी बात है कि उस guarantee वारे पैसे से ज़्यादा होगा तो उसी program के था है ये जो जम्मो एंड कश्मीर बैंक आप कहेंगे इसको या जे एंड के बैंक इसने काफी अच्छा परदर्शन किया है यानि कि इसने सेरफल ग्रूप को काफी अच्छा जो है लोन प्रोवाइट कराया है और मतलब success rate काफी अच्छा रहा है वापस भी आ गया है पैसा बाकी जे एंड के बैंक की बात करें तो MD&CO बल्देव प्रकास है headquarters श्रीनगर में है और tagline है serving to empire International Day for the right to the truth concerning gross human rights violations and for the dignity of victims is observed every year on which day पूछने की सकल मानव अधिकार उलंगन और पीडितों की गरीमा की विसे में सत्य के अधिकार के लिए अंतराष्टे दीवस हर साल किस दिन मनाया जाता है सही answer option D है March 24 तो 24 March को ये मनाया जाता है ये जो day है ठीक काफी लंबा नाम है पर international day है इसलिए important रहे का आपके लिए आपको जाना चाहिए कि 24 March 1980 को El Salvador के एक human right activist थे Monsignor Oscar Arnulfo Romero तो इनको ये असेसिनेट कर दिया गया था तो ये वहाँ पर human rights violation के खिलाफ आवाज उठाते तो इनको असेसिनेट कर दिया गया था इनकी हत्या कर दिया थी 24 March 1980 को तो इनकी याद में ये दिन मनाया जाता है नेक्स्ट है हमारे पास नर्सिंग को पेट्टई नागस्वरम और तमिल नाडू has been granted the geographical indication tag वट इस इट पूछना है कि तमिल नाडू के नर्सिंग को पेट्टई नागस्वरम को भगोलिक शंके दियाने की GI tag दिया गया है आपको बताना है कि यह है क्या painting है, sandalwood oil है black rice की variety है या फिर classical wind musical instrument है सही answer यही है option D classical wind musical instrument जानेंगे इस question के बारे में महत्वरम है तो देखे नर्सिंगपेट्टी नागस्वरम यह तमिल नाडू का एक classical wind music instrument है और इसको geographical indication tag दिया गया है under the category of musical instruments of class 15 तो यह जो है आपका नर्सिंग का पेट्टई थंजवूर डिस्टिक में बनाया जाता है और इसके GI tag की application फाइल की गई थी थंजवूर musical instruments workers cooperative cottage industrial society limited के द्वारा आपको जानना चाहिए जो यह नागस्वरम है यह wood and metal का बनता है और इसको mangalavadyam का status मिला हुआ है साथ यह आपको जानना चाहिए इसको जो है नागस्वरम के नाम से भी जाना जाता है और ऐसा कहा जाता है कि भगवान शिव ने यह instrument जो नागस्वरम है उसको gift किया था और यह snake की shape में है और नागस जो है इस instrument को use करते है इसलिए इसका नाम नागस्वरम है बाखिया आपको यह भी जानना चाहिए कि जो geographical indication registration है इसको administer किया जाता है geographical indications of goods registration and protection act 1999 के तहत साथ ही आपको जानना चाहिए question कई बार पुचा जाता है कि भारत में किस product को सबसे पहले GI tag दिया गया था तो यह दिया गया था जिदार जिलिंग टीको 2045 में साथ ही यह भी पुचा जाता है कि geographical indications registry कहां परिस्तित है यह है चिन नहीं तबिल नाडू में which country is former president सहाबुद्दीन एहमद passed away recently किस देश के पुर्व राष्टपती सहाबुद्दीन एहमद का निधन हो गया है सही आंसर option D है Bangladesh तो बांगलादेश के president रहे है 1996 से 2001 और chief justice भी रहे है तो इनका 92 साल के उमर में निधन हो गया है नाम है सहाबुद्दीन एहमद Fintech Unicon रेजर पे हैज एक्वायर्ड ओफ हैज एक्वायर्ड आईजिलियंट टेक्नलोजीज हुई स्थी ओफ रेजर पे तो Fintech Unicon रेजर पे ने आईजिलियंट टेक्नलोजीज का धिगरन कर लिया है आपको बताना है रेजर पे के CEO कौन है सही answer option A हर्शिल माथूर तो देखिए Fintech Unicorn है Unicorn Company है रेजर पे यानि की 1 billion US dollars ज्यादा की इसकी valuation है उसको बोलते है Unicorn तो इसने आईजिलियंट टेक्नलोजीज जो की एक पूने बेस्ट Fintech Startup है इसका अधिगरन कर लिया है इसको acquire कर लिया है amount तो नहीं बताई है साथ ही आपको जानना चाहिए कि 2014 से रेजर पे का ये फिफ्थ acquisition है तो हाल ही में तो हमने ये पड़ा था कि पिछले माई नहीं कि Malaysia-based Fintech firm है कर लेक इसको acquire किया है या आपके लिए important है आने वाले जो bank exam है साथ ही इसने Terrafin Labs को भी acquire किया हुआ है और Fint जो कि एक payroll and HR management solution नहीं इसको acquire किया एक fraud analytics startup है third watch इसको भी इसने acquire किया हुआ है CEO है हर्शिल मातूर Headquarters Bengaluru करनाटका में है Parliament Approved Budget for the Union Territory of Jammu and Kashmir for 2022-23 तो संसर ने 2022 तेश के लिए किंद सासित परदेश जम्मो और कश्मीर के लिए कितने रुपे के बजट को मनजूरी दी है सही answer option A है 1.42 lakh करोड रूपीज बाकि आप जानते है जम्मो और कश्मीर के लेफ्रेंड कमेंडर मनोस सीना है Winter Capital जम्मो है Summer Capital श्रीनगर है हाल इम हमने पढ़ा था कि जम्मो और कश्मीर यह first union territory बन गई है जिसको national single window system के साथ integrate किया गया है साथ ही हमने पढ़ा था कि आंची खट यह क्या है इंडिया का first cable state rail bridge है under construction है और यह उधंपुर स्रीनगर बारामुला rail link project का ही एक part है बाकि हमने पढ़ा था कि कंचोध festival भी जम्मो और कश्मीर में celebrate किया गया है हाली में How many women have been felicitated at the fifth edition of Women Transforming India Awards Women Transforming India Awards के पांचवे संस्क्रण में कितनी महिलाओं को सम्मानित किया गया है सही answer option C है 75 तो देखिए नीती आयोग द्वारा और इउगनाईस किया गया है Women Transforming India Awards और इसका fifth edition है एक question यह बनता है कि हाली में जो Women Transforming India Awards है इसको किसके द्वारा और इउगनाईस किया गया तो सही answer है नीती आयोग है तो जैसे कि आप जानते हैं कि बारत की स्वतंतरता के 75 साल हम मना रहे हैं आजादी का अमरित महस्तव के रूप में इसी मौके पर 75 Women Achievers को इस पुरसकार से सम्मानित किया गया है Women Transforming India Awards और यह Awards जो है 2018 से नीती आयोग के Women Entrepreneurship Platform के देहत दिया जाता है अब यदि आप मेंसे कोई इस तरह की Candidate है जो PCS लेवल या फिर IS लेवल की तयारी कर रहे है तो वहाँ पर देखिए इसी तरह से भी इस से question बनते हैं पूछ लेंते हैं कि Women Entrepreneurship Platform यह किस से संबंदित है RBI, नीती आयोग, FIKKI या फिर NASCOM किस से संबंदित है तो वहाँ पर इस तरह कोश्चन बन जाते हैं तो याद रहेखेगा यह नीती आयोग से संबंदित है As per the 2021 World Air Quality Report which is the most polluted capital city in the world 2021 की विश्व वायू गुणवत्ता रिपोर्ट के निस्वार दुनिया का सबसे प्रदुशित राजधानी सहर कौन सा है options आपके सामने है सही answer option A है Delhi जानेंगे इसके बारे में देखें important question है और थोड़ा दंबा explanation रहेगा तो थोड़ा patience रखेगा और ध्यान से सुनिएगा बिल्कुल समझ में आएगा आपको देखें एक report आई है 2021 World Air Quality Report तो इसमें जो PM 2.5 का जो level है उसके हिसाब से जो cities है और countries है या capital cities है उनको जो है rank किया गया है तो जिसका ज्यादा PM है PM 2.5 जिसकी value है तो उसको ज्यादा polluted बताया गया है होता भी है सही तो Delhi जो है सबसे polluted जो है capital city बताई गया है capital city मतलब किसी देश की जो राजधानी है उनकी अगर rank करें 107 capital cities इस तरह की नों list मनाई उनमें Delhi जो है पहरी position पर है और ऐसा लगातार चोती बार हो आए कि Delhi सबसे polluted capital city बताई गया है इसका जो PM 2.5 level है यह 96.4 micrograms पर cubic meter आँका गया है तो यह report जो जिसका नाम है world air quality report यह फिर पेर किये गई है IQ air के द्वारा जो कि एक Swiss air quality technology company है तो इसने हाँ पर 6475 cities का data लिया है और 117 countries इसमें शामिल की गई है यहाँ पर केवल 107 capital cities लिगई है यह याद रखिएगा बाकिया आपको जानना चाहिए कि डैली के बाद है दूसरे पोजिशन पर ढाका बंगलेशी capital यहाँ पर लिखा है ढाका followed डैली यानि कि ढाका ने डैली को follow किया यानि कि दूसरी पोजिशन पर है या इसी को आप इस तरह से लिख सकते थे डैली is followed by पैसिव वोजिश में आप ऐसे लिख सकते है डैली is followed by डाका ठीक है तो वो भी मतलब वो ही है और डाका followed डैली यही मतलब है और तीसरी पोजिशन पर है जो चैर्ड है इसकी capital एंजा मीना तो तीसरी पोजिशन पर यह है अगर हम capital cities की बात करें बाकी इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि वर्ड की जो 50 most polluted cities है उनमें से 46 polluted cities Central और South Asia में सामीर है बाकी इसमें बताया गया है कि Central और South Asia में जो 15 most polluted cities है उनमें से 11 इंडिया में है और कोई भी इंडियन city वो WHO की जो air quality guideline है 5 microgram cubic meter 5 microgram पर cubic meter इसको कोई भी achieve नहीं करता है बाकी 2021 में 48% इंडियन cities इन्होंने 50 microgram पर cubic meter इस level को जो है cross किया और जो की 10 times है WHO के guidance के तहत इंडिया का जो annual average PM 2.5 level है यह 58.1 microgram पर cubic meter रहा है दो जार इकिस में और 50 ऐसी cities जिनमें की worst air quality देखे गई उनमें से 35 भारत में है साथ ही बात करें अब बात करें यदि हम regional cities की तो भीवारी अलवर्डिस्टिक राजस्थान यह most polluted बताया गया है उसके बाद है गाजाबाद और तीसे नमबर पर है डेली अगर हम बात करें टो फाइफ लीस्ट पोल्यूटेट कंट्रीज और रीजन यानि सबसे कम पर्दुशेट जो है इस तरह की कंट्री या फिर इस तरह के रीजन वह है निव कैलेडोनिया दूसरी पोजिशन पर है यूएस वर्जिन आइलेंड्स तीसरे पर है पौर्टरीको चोथे पर है केफ़ड और पाचे पर है सभा यदि हम टो फाइफ इस तरह से आप यहां से भी समझ सकते हैं देखिए इस तरह के जो इमेजेस होते हैं यह मैं आपको टेलिग्राम पर शेयर करता रहता हूं टेलिग्राम अगर आप जोइन करेंगे तो काफी सारी तो देखिए five most polluted capital cities की लिष्ट है आपर नियू डेली ढाका एंजो मीना और दुशान बे मुस्केट और इसी तरह से हम बात करें टो five least polluted countries या फिर रीजन की लिष्ट है यह टो five most polluted countries की लिष्ट है जिसमें भारत पांच वे पायदान पर है तो इसे भी टेलिग्राम पर भी मैं आपको शेयर कर दूँगा रिविजन परपस के लिए आपके लिए आसानी रहेगी जरूर आप current affairs funda नाम से जो है सर्च किजएगा टेलिग्राम पर आपको मिल जाएग 21,000 के लगबग aspirants जुड़े हुए है हमारे पास अब देखते हैं previous assignment questions के answer what is caddy wiper तो ये एक malware है जो की Ukraine की जो government agencies है उन पर attack किया गया है ठीक है रश्या के द्वारा ऐसा कहा जा रहा है Mukundra Hills Tiger Reserve ये राजस्थान में है what was the theme for world kidney day 2022 जो की दिस मार्च को मनाया गया तो theme है kidney health for all which country's upper house pass legislation that would make daylight saving time permanent starting in 2023 answer is United States the regional comprehensive economic partnership RCEP which is the world's largest trade deal and includes China, Japan, South Korea, Australia and New Zealand has how many member countries answer is 15 और आप में से कई एस्पिद्स में बिल्कुल सही answer दिया है इसी तरह से आप participate करते रहें और आपके एससी हो गया बैंक हो गया किसी भी दरगा एक्जाम में उसमें कहीं न कहीं यूज होई जाता है बाइट था बुलेट तो देखिए आज का हमारा शब्द है बाइट था बुलेट तो यहां पर आप देखते हैं एडियम है ये एक ठीक है बाइट था बुलेट तो आप इसको कह सकते हैं आपको करना पड़ रहा है आपकी मजबूरी है तो इसको बोलते हैं बाइट था बुलेट तो यहां पर देखिए ओईल फंस बाइट था बुलेट फाइनली आखिरकार ओईल फंस ने वह डिफिकल्ट काम करी दिया वह अनप्लीजेंट जो है निर्ने ले ही दिया क्या निर के मार्केटिंग कंपनीज इन्होंने क्या किया है रिटेल रेट्स फोर पेटोल एंड डिजल इसको बढ़ा दिया है वाई 80 पैसे पर लिटर और लपीजी के भी जो रेट इन्होंने 50 पर सिलिंडर बढ़ा दिये हैं तो यही जो डिसीजन है कई महीने हो गए थे ने ले ज बढ़ा है और वो इन्होंने ले लिया है एक एक्जाम्पल आप यहां से देख सकते हैं कि आई हेट गोईंग तो देंटिस्ट बट आई विल जस्ट हैव टू बाइट था बुलेट मुझे डेंटिस्ट के पास जाना बहुत गंदा लगता है अच्छा नहीं लगता है पर म मैं जो है आई विल जस्ट हैव टू बाइट था बुलेट ठीक है लेकिन मुझे जो है अब जाना पड़ेगा क्योंकि पेन काफी सेवेर है आई डिसाइड़ आई हैट टू बाइट था बुलेट एंड टेका कपल ओफ मैथल क्लासेज इवन दो आई निउ दे वर हार्ड त तो काफी हार्ड है अब देखते हैं आज के साइन्मेंट कोस्टेंस फ्रेंट एक रिक्वेस्ट है आप ज्यादा ज्यादा संक्या में पार्टिस्पेट किया कीजिए केवल 15-16 लोग ही अब पार्टिसपेट कर रहे हैं तो ध्यान दीजेगा इस चीज़ पर ज्यादा ज्य चाहिए कि आपके वाद इसको जो है आंसर दिया करें भली एक कोश्टन आपको आता है आंसर दिया करें इससे क्या होता है आप आंसर देते हैं तो और बच्चे भी देखते हैं कि हां बच्चे आंसर दे रहे हैं तो हम भी उसमें पार्टिसपेट करें यह तो एक कई बार पूछा भी गया था एक बार कई बार तो नहीं एक बार पूछा गया था यह उत्राखंड का ही कोई शायद आरो यह आरो का एक्जाम था फिर पीचेस का था उसे पूछा गया थी पूर्ट ऑफ बुशान यह कहां परिस्ती थे इंडिया इस नोट पार्ट ऑफ दा एट नेशन्स तैट मेक अब दब आर्क्टिक कांसिल ठीक है जो आर्क्टिक कांसिल है इसमें आर्ट कंट्रीज है लेकिन भारत इसका मेंबर नहीं है बट इंडिया है रिसर्च इस्टेशन इन नाई एलुसंड स्वालबर्ड नौर्वेयन आर्किपलेगो ठीक है तो नौर्वेग का जो यह एक एक जगह है यह तो यहां पर भारत का एक रिसर्च इस्टेशन है वट इस दा नेम ऑफ इस इस्टेशन तो आपको भारत इस इस्टेशन का नाम बताना है क्या है आला कि भारत अर्किक कांसिल का हिस्सा नहीं है तो पार्चे कॉस्चन के आप आंसर हमें कॉमेंट बुक्स में जरूब बताएगा यदि एक कॉश्चन गांसर भी आता है तो वह भी हमें कॉमेंट बुक्स में बता सकते हैं यहां पर रेगूरर वीडियो सब्सक्राइब करें डालते रहते हैं साथ ही discussion group में आप किसी भी question resolution पा सकते हैं दोस्ते आपर हमारे current affairs की प्लेश दी गई है इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ साथ हमारे current affairs को शियर जरूर करें आपको कैसा लगा comment box में जरूर बताइएगा थैंक्यू गाइस